हेलो दोस्तों, बोन मैरो, इसका नाम तो आपने बहुत जगह पे सुना होगा, इवन मूवीज़ में सबसे ज़्यादा इसका नाम मतलब यूज़ होता है। एक्चुअल में क्या होता है ये और क्या इसके फंक्शन है और आखिर ये हमारी बॉडी के लिए क्यों सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स में से एक है। तो यहाँ पे दिख रहा होगा ये हमारी हड्डियों के अंदर कुछ स्पंजी सेल्स टाइप के होते हैं, वो हमारे होते हैं। बाकी अगर आपको अभी याद नहीं आया हो तो क्रिस थ्री मूवी आप लोगों ने मोस्टली लोगों ने देखी होगी, वहाँ पे काल इतना ज़्यादा पावरफुल होता है लेकिन उसके पास जो है बोन मैरो की कमी होती है। इसी वजह से जो है वो बचपन से चल फिर नहीं पाता और वो टेबल का मतलब एक कुर्सी पर ही हमेशा बैठा रहता है। बस उसका जो है ब्रेन होता है जिंदा, बाकी पूरी बॉडी उसकी ख़राब होती है। तो आखिर ऐसा क्या है बोन मैरो, ऐसी क्या ज़रूरत है कि मतलब इतना ताकतवर होने के बावजूद भी उसकी पूरी बॉडी यहाँ पे डिसेबल थी। तो यहाँ पे जो है काल मांगता था I want bone marrow. तो चलिए देखते हैं कि बोन मैरो एक्चुअल में होता क्या है। तो ये हमारे हड्डियों के अंदर कुछ स्पंजी सबस्टांस होते हैं, स्पंजी सेल होते हैं और इसका जो मेन काम होता है वो होता है कि ये हमारी डब्ल्यू बी सी, आर बी सी और प्लेटलेट तीन सेलों का प्रोडक्शन करता है, प्रोड्यूस करता है, या हम बोल सकते हैं मैन्युफैक्चर करता है। तीन सेल है। अब क्या है ये, कैसे हम आगे समझते हैं। तो ये हमारा जो है पूरी बॉडी की सभी हड्डियों में प्रेजेंट नहीं होता है। ये हमारी कुछ यहाँ नीचे जो हमारी थाइस की हड्डियाँ हैं, बाकी हमारी जो लॉन्ग हड्डियाँ हैं इसके अंदर प्रेजेंट होता है। यहाँ आपको दिख रहा होगा spongy cell type bone marrow. अगर यहाँ पे मैं एक कलर डायग्राम दिखाऊँ तो ये हमारा स्पंजी सेल है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे ये हमारे ब्लड वेसल्स इसके कनेक्ट हैं बोन मैरो के अंदर। तो यहाँ पे जो भी हमारा ब्लड फॉर्म होता है ये हमारा इसी ब्लड वेसल्स के द्वारा चला जाता है, पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो आपको काम पता चल गया कि ये हमारा डब्ल्यूबीसी बनाता है, फिर रेड ब्लड सेल्स बनाता है, देन हमारा ये बनाता है प्लेटलेट। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, आखिर इसकी हमको ज़रूरत क्यों है? तो इसकी ज़रूरत हमको इसलिए है क्योंकि जो ये हमारे तीन सेल हैं, इन तीनों सेलों को मतलब ये हमारे क्या काम करते हैं कि जो हमारा वाइट ब्लड सेल्स होता है ये हमारी बॉडी के अंदर जितने भी इन्फेक्शन वगैरह होते हैं उनसे लड़ता है। मतलब हम बोल सकते हैं हमारी बॉडी का एक सिक्योरिटी गार्ड होता है वाइट ब्लड सेल। देन हमारा रेड ब्लड सेल्स होता है, ये हमारा क्या करता है पूरी बॉडी में ऑक्सीजन को पहुंचाता है और ऑक्सीजन हमारी बॉडी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट गैस होती है, ठीक है। उसके बिना मतलब हम लोग जिंदा नहीं रह सकते। तीसरा हमारा क्या है, प्लेटलेट है। प्लेटलेट क्या करता है, अगर कहीं पे हमें चोट वगैरह लगती है तो जो ब्लीडिंग होती है उसको स्टॉप करने का काम करता है। तो ये तीन सेल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेल्स है हमारी बॉडी के अंदर, उनको क्या कर रहा है, ये हमारा प्रेजेंट कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है, मैन्युफैक्चर। इसी के लिए जो है इसको हम ब्लड सेल फैक्ट्री नाम से भी जानते हैं, ठीक है फ्रेंड। बाकी अगर यहाँ डायग्राम आप देखें तो ये हमारा एक ब्लड का कंपोजिशन है। इसके अंदर आपको दिख रहे होंगे ये रेड कलर में जो आपको शो हो रहे हैं ये हमारे क्या है, रेड ब्लड सेल्स है। देन ये छोटे छोटे आपको दिख रहे होंगे ये हमारे प्लेटलेट्स है। देन यहाँ पे ये हमारे व्हाइट व्हाइट कलर में ये हमारे है व्हाइट ब्लड सेल। फाइनली इसका अगर किसी को ये इसकी कमी हो जाती है या डिसीज हो जाती है तो क्या करते हैं, इसको हम ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बाकी ज़्यादा मगर अगर ये ख़राब हो जाता है तो इंसान ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रह पाता है। उसके बाद यहाँ पे एंड में फाइनली क्या होता है, ये हमारा काल इससे रोहित मेहरा से बोन मैरो ले लेता है, डीएनए मैच हो जाता है इस वजह से, और वो अपने पैरों पे अगेन खड़ा हो जाता है। तो ये हमारा था बोन मैरो। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कैसा होता है, क्या होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी में।
लाइक कीजिए।
कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए इसे अपने दोस्तों के साथ। बाकी ऐसे ही नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो कम टाइम में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी डिस्क्रिप्शन को एक बार जरूर विजिट कीजिए। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you friends, take care and bye bye.